नमस्कार आप सभी को। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Bharatiya Nyaya Sanhita में सेक्शन 5, सेक्शन 6 और सेक्शन 7, इन तीन सेक्शन को आज हम डिस्कस अच्छे से डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो को पूरी जरूर देखना, तभी आपको ये पूरी वीडियो समझ में आएगी जो हमारे Bharatiya Nyaya Sanhita है, जिस जो मैं आपको समझा रहा हूँ नए कानून से रिलेटेड। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो सेक्शन 5 है, सेक्शन 5 जो हमारी IPC का जो में जो सेक्शन थे, सेक्शन 54, सेक्शन 55 और सेक्शन 55 ए, इन तीन सेक्शन में को अब एक कर दिया गया है, जो है Bharatiya Nyaya Sanhita में सेक्शन 5। सेक्शन 5 में क्या बताया गया है? सेक्शन 5 में Commutation of Sentence की बात की गई है। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए Commutation का मतलब होता क्या है। Commutation का मतलब ये होता है कि सजा को कम करना, लेकिन इतनी भी कम नहीं करना जो जैसे कि डेथ की सजा दी गई है तो डेथ की सजा को imprisonment for life कर देना, मतलब कि उम्र कैद कर देना। अगर imprisonment for life दी गई है तो उसकी सजा को 14 या 20 साल तक की उसको कर देना। तो जो सेक्शन 5 है ये यही बता रहा है, जो सेक्शन 5 में बताया गया Commutation of Sentence के बारे में। देखिए आपको इस नीचे दिख रहा होगा इसमें क्या लिखा हुआ है, सेक्शन फोर, सेक्शन 5 में क्या लिखा हुआ है। सेक्शन 5 में लिखा हुआ है कि जो appropriate Government है, appropriate Government के पास ये पावर होती है कि उसकी जो सजा है, किसी offender की सजा को क्या कर सकती है, commute कर सकती है, उसकी विदाउट परमिशन के, उसकी बिना परमिशन लिए उसकी सजा को क्या कर सकती है, कम कर सकती है, जो appropriate Government है। लेकिन वो किसके अकॉर्डिंग, उसका क्या प्रोसीजर रहेगा जब वो उसकी सजा को कम कर रहे हैं। जो Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita है उसमें सेक्शन 474 सेक्शन है, उसी के अकॉर्डिंग, उसी के जरिए वो उसका जो उसके अंदर प्रोसीजर, प्रोसीजर बताया गया है, जो हमारे Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita है उसमें जो प्रोसीजर है जो सेक्शन 474 में दिया गया है उसके अकॉर्डिंग वहां पर उसकी सजा को commute करेगी। तो उसी के अकॉर्डिंग कर, करेगी वहां पर जो हमारी appropriate Government है। और appropriate, जो appropriate Government है उसका मीनिंग भी सेक्शन 5 में ही बताया गया है। जो appropriate Government होती है तो सेंट्रल लेवल पर आप देखते हैं Central Government होती है, ठीक है, और स्टेट लेवल पर देखते हैं तो आपको स्टेट Government देखने को मिलेगी। इन दोनों के पास ये पावर होती है कि वो सजा को कम कर सकते हैं, डेथ की सजा को भी या फिर कोई अदर उसको punishment जो उसको मिली है, जैसे कि imprisonment for life या उसको ज़्यादा सजा मिली हो तो उसको कम कर देना। तो इस तरीके से स्टेट Government और जो Central Government है वो सजा को कम करेगी। जो appropriate Government, जो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यही बताता है कि जो जो सजा को कम करने की पावर किसको दी गई है, प्रेसिडेंट को। जो सेंट्रल लेवल पर किसके पास पावर होती है, प्रेसिडेंट के पास, और जो स्टेट लेवल पर किसके पास पावर होती है वो है गवर्नर के पास। इन दोनों के पास यहाँ पर पावर होती है कि वो क्या कर सकते हैं, वो सजा को कम कर सकते हैं, किसी offender की सजा को कम कर सकते हैं वहां पर। तो वो सेक्शन 474 जो हमारे Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita है उसके अकॉर्डिंग वहां पर वो सजा को कम करेगी। और जो सेक्शन 474 है उसकी मैंने अलग से सीरीज चला रखी है, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita में मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, तो उसमें मैं सीरीज वाइज आपको बता रहा हूँ। और आप वह वीडियो नहीं देखते हैं तो आप उस वीडियो को जरूर देखिए, जो मैं Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita पर एक सीरीज मैंने स्टार्ट करी है। मैंने दो सीरीज स्टार्ट करी है, Bharatiya Nyaya Sanhita और Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita. इन दोनों को मैं साथ साथ में लेकर चल रहा हूँ और सीरीज वाइज सेक्शन वाइज मैं इसमें आपको डेली की वीडियोस आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, लेकिन एक दिन छोड़कर। एक दिन क्या कराता हूँ Bharatiya Nyaya Sanhita, एक दिन क्या कराता हूँ Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita. मैं इन दोनों की एक एक वीडियो आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ डेली की। आप अगर इन इन सभी वीडियो को डेली की देखोगे रूटीन वाइज तो आपको ये सभी जो सेक्शन है Bharatiya Nyaya Sanhita में और जो Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita है, इन सभी के लॉज के बारे में आपको पता लगेगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम आगे बढ़ते हैं। जो सेक्शन फाइव है वो मैंने आपको बता दिया, और जो आगे है इसमें जो सेक्शन सिक्स है जो कि fraction of the term of punishment की बात करता है। Fraction देखिए इसमें Fraction किस चीज की बात की गई है सेक्शन सिक्स में, इसमें imprisonment for life के ऊपर फोकस किया गया है। आप, आपने काफी बार सुना होगा imprisonment for life मोस्टली कितने साल की हो सकती है, चौदह साल या बीस साल की, लेकिन ये गलत है। Imprisonment for life तब तक वो अंदर रहेगा offender जब तक वो नहीं मर जाता। Imprisonment for life का मतलब यहाँ पर यही है। लेकिन काफी लोगों के मन में ये डाउट होता है कि उसको बीस साल या फिर चौदह साल उसको अंदर रखा जाता है। नहीं, ऐसा नहीं है। और क्योंकि ऐसा क्यों नहीं है, जो सेक्शन सिक्स है यहाँ पर, सेक्शन सिक्स में ये बताया हुआ है कि जो इक्विवेलेंट माने जाएगी, जो punishment है imprisonment for life की, उस माने जाएगा बीस साल से, ठीक है, जो बीस साल के लगभग उसको माना जाएगा imprisonment for life को। लेकिन यहाँ पर ये प्रोसीजर इसलिए दिया गया है ताकि हम Fraction कर सके टर्म्स का। जैसे कि आपने देखा होगा मर्डर, मर्डर की अलग सजा है, जो कि आप IPC में तीन सौ दो पढ़ते थे, लेकिन Bharatiya Nyaya Sanhita में एक सौ तीन है, ठीक है। तो इसमें मर्डर की अलग सजा दी गई है, और जो अटेम्प्ट टू मर्डर होता है, मारने की जो कोशिश करता है, उसकी अलग सजा दी गई है। तो दोनों की अलग अलग सजा है। जहां पर अटेम्प्ट हो रहा है उसकी अलग सजा है। तो अगर कोई ऐसा सेक्शन आ जाता है मान लीजिए जहां पर imprisonment for life की सजा है और वहां पर वो अटेम्प्ट कर रहा है, आपने एक एक आपने एक IPC में सेक्शन भी पढ़ा होगा पाँच सौ ग्यारह सेक्शन। पाँच सौ ग्यारह सेक्शन में क्या होता था, पाँच सौ ग्यारह सेक्शन में अगर कोई अटेम्प्ट करने की कोशिश करता था तो, तो उसका वन हाफ या फिर वन फोर्थ वहां पर उसको punishment मिलती थी। तो आपने वहां पर देखा होगा अगर कोई फाइन भी पे नहीं करता है तो वन फोर्थ वहां पर उसको सजा मिलती थी, उसकी जो उसकी imprisonment थी किसी सेक्शन में। तो यहां पर आप कैसे Fraction निकालोगे जो imprisonment for life है। Imprisonment for life यहां पर इसलिए दिया गया है बीस साल के इक्वल माना जाएगा ताकि उसके अंदर Fraction कर सके। मान लीजिए अगर किसी ने अटेम्प्ट कर दिया तो imprisonment for life का कैसे निकालोगे। मान लीजिए अगर उसमें imprisonment for life के साथ किसी पर्सन को क्या बोल दिया गया, अपना फाइन भी पे कीजिए, और वो फाइन पे नहीं करता है वहां पर, तो अगर वो फाइन पे नहीं करेगा तो जो उसकी punishment मिली है imprisonment for life उसका उसको वन फोर्थ मिलेगा। तो वन फोर्थ यहाँ पर कितना माना जाएगा, पांच साल, पांच साल यहाँ पर माना जाएगा जो इक्विवेलेंट बताया है सेक्शन सिक्स में। तो इसी वजह से यहाँ पर ये बीस साल की यहाँ पर punishment प्रोवाइड की गई है, इक्विवेलेंट माना जाएगा imprisonment for life के।
इसीलिए यहाँ पर बताया गया कि ताकि हम Fraction कर सके, हम उसके अंदर कैलकुलेट कर सके कि कितनी punishment उसको मानी जाए। अगर कोई पर्सन फाइन पे नहीं करता, कर रहा है और उसके साथ में उसको imprisonment for life मिली है और वो फाइन पे नहीं करेगा तो उसको वन फोर्थ उसको सजा मिलेगी। वन फोर्थ कितना हो जाएगा उसको, फिर पाँच साल की उसको वहां पर एक्स्ट्रा मिल जाएगी सजा। तो इसको इसलिए यहाँ पर इसके अंदर ये punishment दी गई है Section 6 में, इसमें यहाँ पर इसीलिए इक्विवेलेंट बताया है Section 6 में। तो आपको ये समझ में आ गया होगा जिस तरह से मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है। अगर फिर भी आपको नहीं समझ में आया तो एक बार इस वीडियो को रिवाइंड करके फिर से सुनना, जिससे आपको और भी कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। जो Section 7 है, Section 7 यहां पर किस बारे में बात करता है? यहां पर Rigorous imprisonment और simple imprisonment, होली और पार्टली दोनों मिल सकती है, होली भी मिल सकती है, पार्टली भी मिल सकती है। वो कैसे? देखिए मैंने आपको पिछली वीडियो में आपको बताया था Section 4 में कि Rigorous imprisonment होती क्या है और simple imprisonment होती क्या है। Rigorous imprisonment जिसमें कठोर कारावास होता है, जिसमें उस पर्सन से जेल में काम करवाया जाता है हार्डली, और simple imprisonment जिस पर्सन से कुछ नहीं करवाया जाता उसको सिर्फ जेल में रखा जाता है। ये दोनों के बारे में मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था इस बारे में। लेकिन ये जो Section 7 है, Section 7 यहां पर बता रहा है कि होली और पार्टली उसको सजा मिल सकती है। मान लीजिए किसी पर्सन ने कोई ऑफेंस कर दिया और उस पर्सन को वहां पर एक साल की सजा मिल गई, उसको एक साल की सजा मिल गई, तो कोर्ट उसमें मेंशन भी करेगी कि उसको simple imprisonment है या फिर Rigorous imprisonment है। और कोर्ट अपने ऑर्डर में यह भी मेंशन करेगी कि जो उसको वहां पर सजा मिली है वो होली मिली है, मतलब कि एक साल उसका Rigorous imprisonment मिली है, उसको अंदर जेल के अंदर उसको काम करना पड़ेगा। और कोर्ट जब भी उस पर्सन को punishment दे रही है, अगर उसको पार्टली दे रही है, जैसे कि उसको छह महीने क्या करना पड़ेगा, Rigorous imprisonment में रहना पड़ेगा, और छह महीने क्या है उसको simple imprisonment में रहना पड़ेगा, मतलब कि छह महीने उसको हार्ड वर्क उससे करवाया जाएगा जेल में और छह महीने उसको ऐसी जेल में रखा जाएगा। तो कोर्ट अपने ऑर्डर में वहां पर मेंशन करेगी ये हो गया हमारी पार्टली। और होली कैसे हो गई, होली उसको एक साल पूरा उसको Rigorous imprisonment मिलेगी, पूरे साल एक साल उसको जेल के अंदर काम करना पड़ेगा हार्डली। अगर उसको सिंपल भी मिली है तो भी वो होली माना जाएगा, मतलब कि पूरी तरह से उसको simple imprisonment में उसको रखा जाएगा, ये होली हो गई। पूरी तरह से उसको वहां पर सिंपली या फिर Rigorous imprisonment मिल सकती है या फिर पार्टली भी मिल सकती है। कोर्ट के पास अपनी पावर होती है कि उसको किस तरह से जेल में रखना है। ये, ये Section 7 सिंपली यहाँ पर यही बताने की कोशिश कर रहा है। और ये competent कोर्ट के पास पावर होती है, ठीक है, जो competent हो उसको सजा देने के लिए। तो ये Section 7, Section 6 और Section 5 इन तीनों को इन तीनों को मैंने अच्छे से आपको बता दिया है। अगर फिर भी आपको कुछ डाउट होता है इसमें तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके मुझे मैसेज करके बता सकते हैं। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मैं आपको न्यू लॉज के बारे में आपको बता सकूं, जो न्यू क्रिमिनल लॉज है। तो चलिए अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.